देश में लगातार छह साल तक रिकॉर्ड उत्पादन हासिल करने के बाद इस बार खाद्य उत्पादन में गिरावट आने की संभावना बन रही है। कृषि मंत्रालय द्वारा जारी किए गए आंकड़े भी इस बात की पुष्टि करते हैं कि उत्पादन में कमी आ सकती है, क्योंकि इस साल मौसम बेरुखी के कारण धान और दलहनी फसलों की बुआई प्रभावित हुई है। इसे धान और दाल की आपूर्ति में कमी आ सकती है और साथ ही इनकी कीमतों में बढ़ोतरी आ सकती है, इसीलिए चिंताएं बढ़ गई हैं। कृषि मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार खरीफ सीजन की प्रमुख फसलों की बुआई का क्षेत्र इस साल घटा है। इस सीजन में देश के वार्षिक खाद्य उत्पादन के आधे हिस्से की उपज होती है। इस बार छब्बीस अगस्त को जारी किए गए आंकड़ों के मुताबिक पिछले साल की तुलना में डेढ़ फीसदी बुआई कम है। कुल बुआई का क्षेत्रफल एक सौ चार दशमलव पाँच मिलियन हेक्टेयर था। गौरतलब है कि इस साल भारत में काफी तेज गर्मी पड़ी है और इसके कारण गेहूं के उत्पादन में कमी आई है। मंत्रालय के आंकड़ों से पता चलता है कि पिछले साल की तुलना में इस साल छब्बीस अगस्त तक खरीफ फसलों का रकबा लगभग छह फीसदी कम हो गया है। इस साल छत्तीस दशमलव सात मिलियन हेक्टेयर में धान की बुआई की गई है, जबकि पिछले साल उनतालीस मिलियन हेक्टेयर में धान की बुआई की गई थी। वहीं दलहन के रकबे रकबे की बात करें तो इस साल दाल के रकबे में भी पाँच दशमलव दो फीसद की कमी आई है। इस साल बारह दशमलव सात मिलियन हेक्टेयर में दलहनी की खेती की गई है, जबकि पिछले साल तेरह दशमलव चार मिलियन हेक्टेयर में दाल की खेती की गई थी। वहीं देश में खरीफ फसलों की बुआई के लिए जून से सितंबर तक साठ फीसदी बारिश मानसून से मिलता है, पर इस साल इसका वितरण सामान्य नहीं रहा। भारत मौसम विज्ञान विभाग के आंकड़ों से पता चलता है कि एक जून को मानसून शुरू होने के बाद से अट्ठाईस अगस्त तक कुल मिलाकर सात फीसद अधिक बारिश दर्ज की गई है। हालांकि कई राज्यों में कम बारिश पड़ी है। कई राज्यों में जिलावार सूखा घोषित भी किया गया है, जबकि कुछ ऐसे राज्य हैं जहां पर अधिक बारिश के कारण बाढ़ की स्थितियां भी देखने को मिली हैं। देश के एक बड़े चावल उत्पादक राज्य पश्चिम बंगाल में अट्ठाईस फीसदी कम बारिश दर्ज की गई। इसके अलावा अन्य धान उत्पादक राज्यों में भी बारिश की कमी देखने को मिली। उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक चौवालीस फीसद कम बारिश दर्ज की गई, वहीं बिहार में चालीस फीसद कम बारिश हुई। इस कड़ी में झारखंड में भी अट्ठाईस फीसद कम बारिश देखने को मिली और इसका सीधा असर धान की बुआई पर पड़ा है। उत्पादन में कमी की आशंका के बीच अनाज की कीमतें पहले ही बढ़ रही हैं। हालांकि भारतीय खाद्य निगम के पास चावल का पर्याप्त भंडार है। अगस्त महीने तक सरकार के पास इकतालीस मिलियन टन चावल का स्टॉक था, जो एक जुलाई तक बफर आवश्यकता का तेरह दशमलव पाँच मिलियन टन अधिक है। लेकिन गेहूं का भंडार चौदह सालों के अपने न्यूनतम स्तर पर पहुंच चुका है। Bureau report, Market Times T V.